हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। स्वागत है आपका आपके ही चैनल में। hanuman चालीसा पढ़ते वक्त भूल कर भी न करें ये पंद्रह गलतियां, उठाने पड़ सकते हैं बुरे परिणाम। भक्त बजरंग बली को प्रसन्न करने के लिए अधिकतर लोग hanuman चालीसा का पाठ करते हैं। विशेषकर मंगलवार के दिन hanuman चालीसा के पाठ करने से मनचाहा फल प्राप्त होता है। hanuman चालीसा के लिए किसी खास नियम की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन कुछ छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना जरूरी होता है। हिंदू धर्म के अनुसार hanumanji की पूजा से शुभ फलों की प्राप्ति होती है। ऐसा माना जाता है कि उनकी पूजा से लोगों की समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और शुभ फलों की प्राप्ति होती है। इसी वजह से उनके भक्तजन उन्हें प्रसन्न करने हेतु कई विशेष उपाय आजमाते हैं। ऐसी मान्यता है कि जो कोई भी भगवान hanuman की पूजा करता है वह समृद्धि, धन और सकारात्मक ऊर्जा से भरपूर हो जाता है। ऐसी मान्यता है कि चालीसा के नियमित पाठ से भगवान प्रसन्न होते हैं और समस्त कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। hanuman चालीसा में लगभग चालीस चौपाइयाँ शामिल है। ऐसी मान्यता है कि यदि कोई व्यक्ति hanuman चालीसा का पाठ करते समय सभी नियमों का पालन नहीं करता है तो उसे पूजा का पूर्ण फल नहीं मिल पाता है। तो आइए जानते हैं hanuman चालीसा का पाठ करते वक्त किन गलतियों से बचना चाहिए। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि बजरंग बली का आशीर्वाद आप पर बना रहे तो इस video को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंट बॉक्स में जय श्री बजरंग बली जरूर लिखें। तो आइए जानते हैं वो उपाय। पहला, किसी बीच की चौपाई से पाठ शुरू करना। ज्योतिष मान्यताओं के अनुसार जब कोई व्यक्ति सही तरीके से hanuman चालीसा का जाप करता है तो उसे बहुत लाभ होता है। वही आपको कभी भी चालीसा का पाठ बीच की चौपाई से नहीं करना चाहिए। यदि आप hanuman चालीसा पढ़ने जा रहे हैं तो इसे एक साथ पूरा क्रमबद्ध तरीके से पढ़कर ही उस स्थान से उठना चाहिए। कभी भी बीच की चौपाई से पाठ शुरू न करें। कोई भी पाठ अगर आप कर रहे हैं तो उसे सच्चे मन से करना चाहिए, अन्यथा पाठ करने का फल कभी नहीं मिलता है। दूसरा, साफ तन और मन से पाठ करना। ऐसा माना जाता है कि यदि आप घर में hanuman चालीसा का पाठ करते हैं तो हमेशा शुद्ध तन और मन से मंदिर में दीपक प्रज्वलित करके hanumanji का ध्यान करते हुए पाठ करें। तीसरा, तामसिक भोजन और मदिरा का सेवन। यदि आप hanuman चालीसा का पाठ करते हैं तो सुनिश्चित करें कि आपको भूलकर भी तामसिक भोजन या मदिरा का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से आप hanumanji के क्रोध का पात्र बन सकते हैं। hanumanji बाल ब्रह्मचारी है और हमेशा मांसाहारी चीज़ों और शराब के सेवन से दूर ही रहना चाहिए।
तभी आपको पूजा का फल प्राप्त होगा। चौथा, किसी से व्यर्थ का झगड़ा। यदि आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो ध्यान रखें कि आपको भूल कर भी किसी निर्बल को सताना नहीं चाहिए और किसी से व्यर्थ में झगड़ा नहीं करना चाहिए। यदि आप भी हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो ध्यान रखें कि आपको किसी का भी अपमान नहीं करना चाहिए और किसी के लिए भी अपशब्द का प्रयोग नहीं करना चाहिए। आप अगर हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको गरीबों को भी सताना नहीं चाहिए, बल्कि गरीबों की सहायता करनी चाहिए। पांचवा, जीवन साथी को छोड़कर किसी अन्य रिश्ते में बंधना। यदि आप विवाहित है और हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको जीवन साथी के अलावा किसी और से रिश्ता जोड़ने की बात नहीं सोचनी चाहिए। ऐसा करने वाले को कभी भी हनुमान चालीसा के शुभ फल नहीं मिलते हैं। किसी विवाहित पुरुष को किसी अन्य पराई स्त्री से संबंध नहीं रखना चाहिए। अगर कोई स्त्री भी हनुमान चालीसा का नियमित रूप से पाठ करती है तो उससे स्त्री को भी अपने पति के अलावा किसी अन्य पुरुष से संबंध नहीं रखना चाहिए। अगर किसी व्यक्ति की शादी नहीं हुई है तो उसे तो पराई स्त्री से दूर ही रहना चाहिए। यदि कोई व्यक्ति हनुमान चालीसा का पाठ करता है तो उसे इस बात का ध्यान जरूर रखना चाहिए। छठा, गरीबों और जानवरों को सताना नहीं चाहिए। यदि आप घर की समृद्धि के लिए हनुमान चालीसा का पाठ करती है तो भूल कर भी किसी जानवर और गरीब को न सताए। ऐसा करने से पूजा का फल नहीं मिलता है और घर में दुख बने रहते हैं। घर में नकारात्मक ऊर्जा का वास हो जाता है और घर में सुख समृद्धि हमेशा के लिए चली जाती है। सातवां, कोई अपराध न करे और झूठ न बोले। यदि आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का अपराध नहीं करना चाहिए। आपको किसी के साथ छल कपट करने से भी बचना चाहिए और झूठ नहीं बोलना चाहिए। अगर आपके मन में किसी के प्रति छल कपट और द्वेष है तो इससे आपको पूजा का फल कभी नहीं मिलेगा। आठवां, हनुमान चालीसा पढ़ते पढ़ने में जल्दबाजी न करें। जब आप हनुमान चालीसा का पाठ करते हैं तब आपको कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए और कभी भी इसके किसी श्लोक का उच्चारण गलत तरीके से नहीं करना चाहिए। इसका पाठ हमेशा धैर्यपूर्वक ही करना चाहिए। नौवां, राम का नाम लिए बिना न करे शुरुआत। सभी इस बात से परिचित है कि हनुमान राम जी के परम भक्त हैं, इसीलिए भगवान राम का नाम लिए बिना हनुमान चालीसा की शुरुआत न करें।
वरना आप इसके फल से वंचित रह जाएंगे। दसवां, तन और मन रखे साफ। hanumanji को और उनके इष्ट श्री राम के चित्र की स्थापना करें। इसके बाद उनके समक्ष जल से भरा पात्र रखें। कम से कम तीन बार से लेकर 108 बार तक चालीसा का पाठ करें। घर में हनुमान चालीसा का पाठ करते समय तन और मन दोनों साफ होना चाहिए, बेहद जरूरी होता है। ग्यारहवां, मन में न लाए अनुचित ख्याल। हनुमान चालीसा का पाठ करते समय मन किसी भी प्रकार अनुचित ख्याल नहीं आना चाहिए। प्रयास करें कि चालीसा पाठ का समय रोज एक ही हो। विशेष दशाओं में यात्रा तथा सोते समय भी चालीसा का पाठ कर सकते हैं। बारहवां, मंगलवार और शनिवार को hanuman के दर्शन जरूर करने चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ करने वाले को मंगलवार और शनिवार को hanuman मंदिर में जाकर hanumanji के दर्शन जरूर करने चाहिए। यदि मंगलवार या शनिवार को hanuman मंदिर में जाकर उनके सामने घी का दीपक जलाने से और हनुमान चालीसा का पाठ वहीं बैठकर करने से बड़े से बड़े कष्ट है वो दूर हो जाते हैं। तेरहवां, किसी भी गलत संगत वाले लोगों के साथ में न रहें। यदि आप हनुमान चालीसा का पाठ पढ़ते हैं और फिर भी गलत लोगों की संगत में बैठते हैं, उनका साथ उनके गलत कामों में देते हैं, तो आपका पतन निश्चित है। इसीलिए ऐसे लोगों से दूर ही रहना सही है। चौदहवां, ज्योतिष के अनुसार मंगलवार के दिन तीन बार पाठ करना बेहद शुभ माना जाता है। जब भी आप पाठ करें तो सबसे पहले एक पात्र में जल भरकर रख लें। उसके बाद जब हनुमान चालीसा का पाठ संपन्न हो जाए तो उस जल को ग्रहण कर लें। इससे आपको लाभ तो मिलेगा ही, साथ ही hanumanji की भी जमकर आपके अपनी कृपा बरसाएंगे। पंद्रहवां, सूतक काल में परिवार। जब किसी इंसान की मौत हो जाती है तो वहाँ सूतक काल मान्य रहता है। जब तक ये सूतक काल रहता है तब तक हमें hanuman सहित किसी अन्य देवी देवताओं की पूजा नहीं करनी चाहिए। इस दौरान मंदिर में भी प्रवेश ना करें। तो दोस्तों, video अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।